अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उस्मान अली खान और आप देख रहे हैं Youth Migration Australia. तो आज की सबसे बड़ी न्यूज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि डिपार्टमेंट ने 491 का जो ग्लोबल Processing Time है वो पहली दफ़ा इतना कम किया है। आ, मतलब आ, पहले हमें 18 महीने का भी मिलता रहा है, 15 महीने का भी मिलता रहा है, लेकिन इस दफ़ा डिपार्टमेंट ने उसको 12 महीने पे लेके आया, जो कि बहुत अच्छी न्यूज़ है। बहुत से लोग इस न्यूज़ के बारे में बार बार पूछ रहे थे कि Processing Time जो है वो कब कम होगा, कब कम होगा, और ये कंटिन्यूसली जो है फ्लक्चुएट कर रहा था, कभी 18 से 17 महीने पे, 17 से अगेन 20 महीने पे, लेकिन पहली दफ़ा डिपार्टमेंट ने उसको 12 महीने पे लेके आए हैं। एज एज़ कंपेयर अगर आप 190 से उसको कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट सेम टाइम पे उसको लेके आए हैं। तो अब हम बात करेंगे कुछ इसके टेक्निकल पॉइंट्स के ऊपर। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके डिफरेंट क्वेश्चंस हैं कि अब टाइम तो कम हो गया है, हमें वीज़ा कब ग्रांट होगा। अच्छा, इसमें दो केस हैं, दो सिनेरियो हैं। एक तो वो लोग हैं जिनकी एप्लीकेशन जो है अभी भी Processing Time के अंदर है, जैसे 10 महीने हो गए उन्हें अप्लाई किए हुए, 8 महीने हुए हैं, 6 महीने हुए हैं या एग्जैक्टली 12 महीने हुए हैं। और एक वो लोग हैं जिनका 12 महीने से ऊपर ऑलरेडी टाइम हो चुका है। तो हम दोनों केस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले वो लोग जिनका अभी भी Processing Time के अंदर एप्लीकेशन है, उन लोगों के लिए एक ही एडवाइस है कि अपनी एप्लीकेशन को कम्प्लीटली अपडेट रखें। मैंने बहुत से ऐसे केसेस देखे हैं 491 के, आप लोग बिलीव करेंगे या नहीं कि उनको 4 महीने या 5 महीने में नॉन प्रायोरिटी ऑक्यूपेशन को भी वीज़ा ग्रांट्स हुए हैं। और सिमिलरली बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको 4 या 5 महीने बाद जब वीज़ा ग्रांट होने का टाइम था तो उनको एस फिफ्टी सिक्स आ गई हैं। और एस फिफ्टी सिक्स आने का पर्पज़ यही होता है कि आपने कोई ना कोई अपना डॉक्यूमेंट जो है वो मिस किया होता है। तो एक काम सबसे पहले करें, अगर आपने खुद वीज़ा अप्लाई किया हुआ है या माइग्रेशन एजेंट से अप्लाई किया हुआ है तो प्लीज़ अपनी एप्लीकेशन को देख लें, कोई ऐसा मिसिंग डॉक्यूमेंट्स तो नहीं आपने छोड़ दिया जो लगाना चाहिए था और आपने नहीं लगाया। किसी से एडवाइस ले लें माइग्रेशन एजेंट से, या अगर आपने माइग्रेशन एजेंट हायर किया हुआ है तो उससे पूछ लें कि मेरा कोई डॉक्यूमेंट जो है वो मिस तो नहीं है, ताकि आप एस फिफ्टी सिक्स को अवॉइड कर सकें। और अगर आप एस फिफ्टी सिक्स को अवॉइड करने में कामयाब हो गए तो यकीनन आप वही कैंडिडेट होंगे जिनको 10 महीने में, 5 महीने में, 7 महीने में 491 ग्रांट हो जाता है। अब उसके कंपेयर बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको एप्लीकेशन जो है एक साल के अंदर चार चार दफ़ा खुली हैं, लेकिन उनके कोई ना कोई डॉक्यूमेंट मिस होने की वजह से उनको कंटिन्यूसली तीन तीन दफ़ा, चार चार दफ़ा एस फिफ्टी सिक्स आई हैं। तो आपने कोशिश ये करनी है कि आप अपनी एप्लीकेशन को अपडेट रखें ताकि डिपार्टमेंट जब भी आपकी एप्लीकेशन ओपन करे इस Processing Time के अंदर तो आपको वीज़ा ग्रांट हो जाए। और दूसरी चीज़ ये है कि जब डिपार्टमेंट अपने इस Processing Time को कम कर रहा है तो इससे क्लियर इंटेंशन ये है कि डिपार्टमेंट जो है सीरियस है इस चीज़ को लेके कि आप लोगों को वीज़ा ग्रांट्स किए जाएं। जब 90% वीज़ा जो थे 15 महीने में जब ग्रांट हो रहे थे, अब उन्होंने उसको कम करके 12 महीने में किया और इसी तरह 50% वीज़ा जो है 8-9 महीने में ग्रांट होंगे, और वो तब भी होंगे जब आप अपनी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट की होगी। अच्छा, अब मैं उन लोगों से बात करूंगा स्पेशली जिन लोगों की जो Processing Time है वो 12 महीने से ऊपर चला गया, उनके बारे में अब क्या, उनका क्या होगा। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि ये जो 90% ग्रांट का टाइम है बारह महीने, इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि हंड्रेड परसेंट ये होगा। अगर आप ग्लोबल Processing Time को ज़रा विजिट करें तो उसमें ये जो टेन परसेंट की ब्रैकेट है ये बहुत बड़ी ब्रैकेट है। नाइन्टी परसेंट जो है ट्वेल्व मंथ्स पे, और जो ये टेन परसेंट जो है ये आगे अट्ठारह महीने पे जाके ये ब्रैकेट कंप्लीट हो रही है। क्योंकि जब आप ग्लोबल Processing Time पे चेक करेंगे, आप खुद से भी उसको एक्सपेरिमेंट करें कि अगर आप कोई भी रैंडम डेट डाल के देखें जो विद इन सेवनटीन मंथ्स में है या सिक्सटीन मंथ्स में या इवन एटीन मंथ्स में भी है, तो वो उसको ग्रीन टैब पे शो करेगा और यही शो करेगा कि आप अभी भी Processing Time के अंदर हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा अभी से एक्साइटेड हो जाएं कि अभी जी बारह महीने का टाइम था और डिपार्ट बारह महीने का टाइम है तो हमें तो कल ही वीज़ा आ जाएगा। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है। डेफिनेटली डिपार्टमेंट काम कर रहा है और आपको बहुत जल्दी ग्रांट आएगा, लेकिन कोई इफेक्टिवली कोई बहुत ज़्यादा मैसिव चेंज आ जाए तो ये मेरी ओपिनियन में अ, अभी इस टाइम पे पॉसिबल नहीं है, इस चीज़ को टाइम लगेगा। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं आप लोगों से बात करूं कि अब डिपार्टमेंट जो है बेसिकली ये जो ग्लोबल Processing Time है वो हर महीने उसको चेंज करते हैं। इससे पहले क्या हुआ था, Processing Time थोड़ा सा बढ़ा था, लेकिन इस, इस महीने में क्या हुआ, Processing Time कम हुआ। इसकी एक बहुत बेसिक रीज़न है, डिपार्टमेंट वीज़ा दे रहा है और बैकलॉग जो है बहुत स्पीड में कवर कर रहा है। बैकलॉग 2022 के जो एप्लीकेशंस थे, मैक्सिमम ग्रांट 491 की मैंने ऐसे देखे हैं जो नवंबर, अक्टूबर, जून, जुलाई के थे और डिपार्टमेंट उनको ग्रांट्स देना स्टार्ट हो गया। तो जो लोग 2022 के थे उन्हें पॉजिटिव रहना चाहिए, आपको ग्रांट्स जो हैं बहुत जल्दी आएंगी। और यही वजह है कि डिपार्टमेंट अब बहुत ज़्यादा सीरियस है बैकलॉग को भी क्लियर करने के लिए। और दूसरी रीज़न ये है कि सब लोगों को पता है कि जो माइग्रेशन का जो कोटा था जब वो कम हुआ था तो जुलाई के बाद एप्लीकेशन जो है, जुलाई के बाद जो एप्लीकेशंस हैं वो इतनी ज़्यादा सबमिट नहीं हुई थी, जिसकी वजह से आ, हमारे आ, ये जो Processing Time है ये कम हुआ है। और आपको पॉजिटिव रहना चाहिए क्योंकि पिछले साल तकरीबन 491 की तकरीबन जो एप्लीकेशंस आप कह लें चालीस से पचास हज़ार application, almost forty thousand application 491 की सबमिट हुई थी ट्वेंटी टू से ट्वेंटी थ्री के दरमियान वाली, लेकिन इस साल उतनी एप्लीकेशन सबमिट नहीं हुई। तो जैसे जैसे टाइम आगे जाएगा ये Processing Time जो है उम्मीद है कम होता जाएगा, प्लस वीज़ा ग्रांट्स भी आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी और do subscribe my channel, share my video with your friends so the people can get the right information. Stay tune with me. अल्लाह हाफिज़।